Hello friends, welcome to 1dayexamtarget। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, कोरोना वायरस बहुत ही ज़्यादा चर्चा में है, तो आपके लिए current affairs और जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से सभी एग्जाम्स के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आप लोग शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सभी एग्जाम के लिए, आने वाले सभी एग्जाम के लिए ये बहुत ही यूजफुल वीडियो है। तो आप लोग वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चलिए देख लेते हैं आज के अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। क्वेश्चन है, कोरोना वायरस की शुरुआत किस देश से हुई? आपको देश बताना है। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, चीन से। चीन के वुहान शहर से, वुहान शहर से इस कोरोना वायरस की शुरुआत हुई। यहीं से ये वायरस फैला है। लगभग मध्य दिसंबर में यहाँ पे केस देखने को मिला था। बात आ जाती है चीन की, तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। चीन की राजधानी क्या है? चीन की राजधानी है बीजिंग। चीन के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? शी जिनपिंग है। और चीन के वर्तमान प्रधानमंत्री ली कचियांग हैं। और बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट ये रहा, अभी हाल ही में दिसंबर में भारत और चीन के मध्य एक युद्धाभ्यास हुआ। उस युद्धाभ्यास का नाम क्या है? Hand in hand. उस युद्धाभ्यास का नाम है हैंड इन हैंड। शंघाई और बीजिंग में कुछ लोग कंफ्यूज कर जाते हैं, तो शंघाई इसका प्रमुख वित्तीय केंद्र है और बीजिंग चीन की राजधानी है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कोरोना वायरस है, कैसा वायरस है ये? डीएनए, आरएनए, दोनों या कोई नहीं? तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है B, RNA virus. RNA virus, RNA ऐसा वायरस जिसका आनुवांशिक जीनोम होता है, जो होता है उसका निर्माण आरएनए न्यूक्लिक एसिड से होता है। न्यूक्लिक एसिड डीएनए भी होता है और आरएनए भी होता है। आरएनए का फुल फॉर्म है राइबो न्यूक्लिक एसिड और डीएनए का फुल फॉर्म है डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। तो कोरोना वायरस में जो न्यूक्लिक एसिड है वो क्या, कौन सा होता है? आरएनए। ये आरएनए से बना होता है इसका न्यूक्लिक एसिड, इसका जीनोम। और ये कैसा होता है? सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है। ठीक है, ये सिंगल स्टैंडर्ड होता है, एक ही धागा इसमें होता है। एग्जाम्पल के तौर पर हेपेटाइटिस सी वायरस भी आरएनए वायरस होता है। और अभी आप देख रहे हैं Nobel corona virus 2019, ये भी कौन सा है? आरएनए वायरस है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। WHO ने कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम क्या दिया है?
विकल्प आप सभी के सामने, तो आप लोग ऑप्शन चूज करिए। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है B Covid nineteen. Covid nineteen क्या इंडिकेट करता है? देखिए C O V I D nineteen, यहाँ पे ध्यान से आप लोग देखते रहिएगा। कोविड में सी ओ का मतलब है कोरोना, सी ओ का मतलब है कोरोना, वी आई का मतलब है वायरस, शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया गया है। डी का मतलब है डिजीज और 19 का मतलब है ये साल को इंडिकेट कर रहा है, ईयर को इंडिकेट कर रहा है, 2019 को जब ये बीमारी पैदा हुई थी। ठीक है, तो ये कोविड नाइन्टीन किस किस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है? इसमें जो सी ओ है वो कोरोना को, और वी आई जो है ये वायरस को, और डी डिजीज़ को 19 2019 साल को इंडिकेट कर रहा है। यहाँ पे बात आ जाती है डब्ल्यू एच ओ की, तो इसके बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। W H O World Health Organization, विश्व स्वास्थ्य संगठन। विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसकी स्थापना कब हुई थी? 7 अप्रैल 1948 को। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में स्थित है। कहाँ पर? स्विट्जरलैंड के जिनेवा में इसका मुख्यालय है। और इसके महानिदेशक कौन है? तो इसके महानिदेशक है टेड्रोस एड्रेनॉम गब्रिएसस, गब्रिएसस, ठीक है, टेड्रोस एड्रेनॉम गैब्रिएसस ये डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक हैं। और यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट जानिए, भारत भी विश्व स्वास्थ्य संगठन का एक सदस्य देश है और इसका जो भारतीय मुख्यालय है वो कहाँ पर है? भारत की राजधानी नई दिल्ली में स्थित है। अगले देखिए, अभी मैंने आपको डब्ल्यू एच ओ के बारे में डिटेल में बता दिया। यहाँ पे एक माइनर डिफरेंस बताते हैं आपको, एपिडेमिक और पैंडेमिक में क्या अंतर है। एपिडेमिक, एपिडेमिक और पैंडेमिक में क्या डिफरेंस है? दोनों का शाब्दिक मतलब महामारी ही होता है, लेकिन जो एपिडेमिक होता है इसका स्तर उतना बड़ा नहीं होता है। ये मेनली क्षेत्रीय स्थानीय जनसंख्या के बीच होता है, इसका खतरा बहुत ज़्यादा नहीं होता है फैलने का, और इसका असर ज़्यादा लोगों तक नहीं पहुंचता है। एपिडेमिक का मतलब है। पैंडेमिक का मतलब है ऐसी संक्रामक महामारी जो किसी एक जगह से कई देशों, महाद्वीपों या फिर दुनिया भर में फैल गई हो। कोई भी संक्रामक बीमारी तब महामारी घोषित की जाती जब उसका आउटब्रेक किसी एक देश को पार कर कई देशों या महाद्वीपों में फैल जाता है। तो ये कोरोना जो है ये एपिडेमिक ना होकर के ये पैंडेमिक है। ध्यान दीजिएगा, कभी भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो आप लोग इसे पैंडेमिक समझिएगा। ठीक, अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन है, माइक्रोस्कोप से देखने पर कोरोना की संरचना किसके समान दिखती है? तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, क्राउन के समान ये दिखती है। कोई भी वायरस हो, वायरस यानी कि विषाणु, कोई भी वायरस हो तो उसमें जो पार्ट होता है एक मध्य का पार्ट होता है, मध्य भाग में जेनेटिक मटेरियल होता है, डीएनए आरएनए आनुवांशिक पदार्थ होता है। तो मैक्सिमम में आरएनए होता है, वो भी सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए, अभी मैंने आपको बताया था। और एक बाहरी भाग होता है जिसे हम क्या कहते हैं, कवच या इन्वेलप कहते हैं। तो ये इसमें जो कवच है वो कैसा दिख रहा है, बाहरी जो कवच है इसका जो खोल है मुकुट, क्राउन जैसा दिख रहा है। और क्राउन को लैटिन में क्या कहते हैं, लैटिन भाषा में कोरोना कहते हैं, तो इसलिए इसका नाम क्या पड़ा है, कोरोना पड़ा है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कोरोना वायरस से किस देश में सबसे ज़्यादा मृत्यु हुई है? आप सभी जान रहे हैं, विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है चीन में। चीन में सबसे ज़्यादा कोरोना की केस भी है और सबसे ज़्यादा डेथ भी चीन में ही हुई है। इसका डाटा अगर हम आपको दें तो डाटा में फ्लक्चुएशन हो सकता है। अभी कल तक का डाटा था तीन हज़ार एक सौ उनहत्तर और इटली में नियर अबाउट आठ सौ सत्ताईस। अभी ये डाटा बढ़ेगा भी। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी हाल ही में कोरोना वायरस से किन किन देशों में आपातकाल लागू हुआ? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है अमेरिका, स्पेन दोनों में, अमेरिका और स्पेन दोनों में आपातकाल लागू हुआ है। पहले बात कर लेते हैं अमेरिका की। तो अमेरिका में ये जो आपातकाल लागू हुआ है, 1988 में एक कानून बनाया गया था संक्रामक रोग के तहत आपातकाल घोषित करने वाला कानून, उसी के तहत ये आपातकाल यहाँ पे लागू हुआ है और 20 साल के बाद अमेरिका में हेल्थ इमरजेंसी का ऐलान किया गया है। इससे पहले 2000 में, सन 2000 में वेस्ट नील वायरस के खिलाफ बिल क्लिंटन ने आपातकाल घोषित किया था। और इस बीमारी से लड़ने के लिए ट्रंप ने 50 अरब डॉलर की वित्तीय मदद दी है कोरोना वायरस से लड़ने के लिए। अमेरिका की राजधानी क्या है? Washington DC. अमेरिका के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? डोनाल्ड ट्रंप हैं। अभी बात आ जाती है डोनाल्ड ट्रंप की, तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग और जानते चलिएगा। अब अभी हाल ही में अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप जी भारत आए थे, तो भारत में उनके स्वागत के लिए कार्यक्रम आयोजित किया गया था। तो उस कार्यक्रम का क्या नाम था? नमस्ते ट्रंप। जानते रहिए, बहुत ही चर्चा में था नमस्ते ट्रंप। इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था? अहमदाबाद में, अहमदाबाद के सरदार पटेल स्टेडियम में। ठीक है, फरवरी 2020 में ये कार्यक्रम हुआ था। इससे पहले जब मोदी अमेरिका गए थे, हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं वो अमेरिका गए थे, तो वहाँ पे एक कार्यक्रम हुआ था, हाउडी मोदी। हाउडी मोदी ये कब गए थे हमारे प्रधानमंत्री वहाँ पे कब गए थे? 2018 में ह्यूस्टन टेक्सास में ये कार्यक्रम हाउडी मोदी आयोजित किया गया था और उसी की प्रतिक्रिया के स्वरूप इंडिया में नमस्ते ट्रंप का आयोजन किया गया था अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के आने के उपलक्ष्य में। अब बात कर लेते हैं हम स्पेन की। स्पेन की राजधानी क्या है? स्पेन की राजधानी है मैड्रिड। स्पेन की राजधानी मैड्रिड है और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? Mariano Rajoy. Mariano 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 Rajoy. मुद्रा क्या है? यूरो है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस देश के प्रधानमंत्री कोरोना वायरस की वजह से अपने घर से सरकार चला रहे हैं? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, कनाडा के प्रधानमंत्री। कनाडा के प्रधानमंत्री कौन है? Justin Trudeau. Justin Justin Trudeau Justin Trudeau ये प्रधानमंत्री हैं, अपने घर से सरकार चला रहे हैं। अच्छा, कनाडा की राजधानी क्या है? ओटावा है। कनाडा का सबसे बड़ा नगर क्या है? टोरंटो है। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन है किस देश के प्रधानमंत्री ने कोरोना वायरस से एकजुट होकर लड़ने के लिए सार्क देशों के सामने प्रस्ताव रखा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सार्क देशों के सामने प्रस्ताव रखा कि कोरोना वायरस से हम एकजुट होकर के लड़ेंगे तो हम सफल होंगे, हम इस पे विजय हासिल कर लेंगे। तो विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है ये भारत। अब बात आ जाती आ जाती है यहाँ पे सार्क की, तो इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। सार्क का फुल फॉर्म क्या है? South Asian Association for Regional Cooperation, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। इसमें कुल कितने देश हैं? सदस्य देश कितने हैं? आठ हैं। कौन कौन है? इंडिया है, बांग्लादेश है, भूटान है, नेपाल है, मालदीव, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और श्रीलंका। सबसे लास्ट में कौन जुड़ा, कौन सा देश? अफगानिस्तान। अच्छा, सार्क से ही क्यों आग्रह किया जा रहा है? क्योंकि ये सीमाएं पूरी भारत से सटी हुई, देशों की जो सीमाएं भारत से सटी हुई हैं, तो सभी लोग मिल करके सामना करेंगे तो कोरोना को भगा सकते हैं। ठीक है, और इसकी स्थापना कब हुई थी, ये कब बना था? आठ दिसंबर, आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को ढाका में, बांग्लादेश में, ठीक है। और वर्तमान इसका मुख्यालय कहाँ पर है? काठमांडू, नेपाल में। वर्तमान महासचिव कौन है सार्क के? अहमद वी हुसैन। पहले कौन थे? नेपाल के अर्जुन बहादुर थापा जी थे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार कौन सा महाद्वीप अब महामारी का केंद्र बन गया है? ये जो कोरोना वायरस है उसके महामारी का केंद्र कौन सा महाद्वीप बन गया है? महाद्वीप पूछा जा रहा है। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, यूरोप। बात आती है यूरोप की, तो यूरोप के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। विश्व में कुल कितने महाद्वीप हैं? सात महाद्वीप हैं। यूरोप का नंबर किस स्थान पर है? छठे स्थान पर है। सातों महाद्वीप कौन कौन से हैं? पहला एशिया, क्रम से आपको बता रहे हैं, एशिया, दूसरे नंबर, नंबर पे अफ्रीका, तीसरे पे उत्तरी अमेरिका, चौथे पे दक्षिणी अमेरिका, पांचवा है अंटार्कटिका, छठा है यूरोप, सातवां है ऑस्ट्रेलिया। अब यूरोप के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी जान लेते हैं। तो सबसे पहली चीज, यूरोप विश्व का छठा बड़ा महाद्वीप है, ठीक है, आपको मैंने क्रम से बताया। इसे प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप भी कहा जाता है और यूरेशिया का प्रायद्वीप भी कहते हैं। प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप या यूरेशिया का प्रायद्वीप भी कहते हैं, ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे सबसे बड़ा देश कौन सा है? यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है रूस, सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी है, और सबसे लंबी नदी कौन सी यहाँ की? वोल्गा है। और सबसे बड़ी झील कौन सी है? लैडोगा। साथ साथ में आपका जीके भी तैयार होना चाहिए। और सबसे ऊंचा पर्वत शिखर एल्ब्रुस है, एल्ब्रुस कितना मीटर ऊंचा है? पाँच हजार छह सौ बयालीस मीटर ऊंचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कोरोना से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? कोरोना से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है ए, फेफड़ा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कोरोना वायरस का संबंध किस वायरस परिवार से है? कोरोना वायरस का संबंध किस वायरस परिवार से है? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है SARS, N C O V, M E R S. विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है डी, इस सभी परिवार से संबंधित है। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस का नाम किस भाषा से उत्पन्न हुआ है? मैंने आपको बताया है, तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, लैटिन भाषा से ये नाम उत्पन्न हुआ है, जिसका मतलब है मेनली ये क्राउन से, क्राउन से जो लैटिन में इसका मतलब होता है, क्राउन का मतलब क्या होता है? कोरोना।
नेक्स्ट है, कोरोना वायरस के मद्देनजर केंद्र सरकार द्वारा जारी किया गया हेल्पलाइन नंबर क्या है? हेल्पलाइन नंबर आपको बताना है, केंद्र सरकार के द्वारा जारी किया गया हेल्पलाइन नंबर क्या है? तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है A zero one one two three nine seven eight zero four six. विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन है, किस देश ने कोरोना के कारण आईएमएफ से कर्ज मांगा है? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है, वेरी गुड, बी ईरान ने। ईरान ने कोरोना के कारण आईएमएफ से कर्ज मांगा है। बात आती है ईरान की, तो ईरान के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। ईरान की राजधानी क्या है? ईरान की राजधानी है तेहरान। ईरान की राजभाषा क्या है? फारसी है। और यहाँ का प्रमुख धर्म क्या है? यहाँ का प्रमुख धर्म है इस्लाम। और राष्ट्रपति क्या कौन है? राष्ट्रपति है यहाँ के हसन रूहानी जी। यहाँ पे आईएमएफ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। आईएमएफ का फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। लिख देते हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, किस सरकार द्वारा कोरोना वायरस से मरने वालों के लिए चार लाख रुपए की मुआवजा राशि देने का ऐलान किया गया है? तो यहाँ पे आपका विकल्प सही हो जाता है सी, भारत सरकार के द्वारा। भारत सरकार ने इसे आपदा घोषित कर दिया है। भारत सरकार ने कोरोना वायरस को आपदा घोषित कर दिया है। तो आपदा घोषित करने के बाद होम मिनिस्ट्री ने मरने वालों को चार लाख रुपए की मुआवजा राशि देने का ऐलान किया है। अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने किसे आवश्यक वस्तु घोषित किया? भारत सरकार के द्वारा कौन सी वस्तु आवश्यक वस्तु की कैटेगरी में डाली गई? तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है हैंड सैनिटाइजर और मास्क दोनों। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, उपर्युक्त दोनों। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कौन से मास्क और सैनिटाइजर की। तो यहाँ पे दोनों मास्क, दोनों मास्क कौन? टू प्लाई और थ्री प्लाई सर्जिकल मास्क और एन नाइन्टी फाइव मास्क, दोनों को प्लस हैंड सैनिटाइजर को आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के तहत इसे आवश्यक वस्तु घोषित किया गया। किसके तहत? आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के तहत। क्लियर है?
अगले सौ दिनों के लिए, कितने दिनों के लिए? अगले सौ दिनों के लिए भारत सरकार ने इन्हें, इन दोनों को, दोनों मास्क जो टू प्लाई और थ्री प्लाई है ये, और एन नाइन्टी फाइव दोनों मास्क और हैंड सैनिटाइजर को आवश्यक वस्तु घोषित किया।
ये रहा लास्ट में आज का सवाल आप सभी के लिए। कोरोना से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है आपको यहाँ पे बताना है विकल्प चूज करके। दूसरा क्वेश्चन आप सभी के लिए आज के सवाल में, आज के सवाल में दूसरा क्वेश्चन है, भारत सरकार ने अगले सौ दिनों के लिए किसे आवश्यक वस्तु माना है? हैंड सैनिटाइजर, मास्क, उपर्युक्त दोनों, कोई नहीं। तो विकल्प आपका कौन सा सही होगा? आप लोग जल्दी से आज के सवाल की रिप्लाई कमेंट सेक्शन में फटाफट से कीजिएगा, बिना चीटिंग के सभी रिप्लाई आपको कमेंट सेक्शन में करनी है।
फ्रेंड्स, कोरोना वायरस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे हो जाते हैं कंप्लीट। आपको कैसे लगे हमेशा की तरह फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और अपने दोस्तों में, अपने बच्चों में, फैमिली मेम्बर्स में जितने भी लोग हैं सभी में ये वीडियो शेयर कर दीजिए, सभी को जागरूक कर दीजिए। और आपके आने वाले एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। बहुत ही ज़्यादा चर्चा का विषय है ये, हर न्यूज़ चैनल पे, हर जगह जहाँ पे देखिए कोरोना वायरस, तो सारे क्वेश्चन हमने यहाँ पे कवर कर लिए, एक भी क्वेश्चन आपका कोरोना वायरस से नहीं छूटा है। तो आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और सभी में शेयर करके पूरा वीडियो ये फैला दीजिए, सभी तक पहुँचा दीजिए। कीजिएगा, स्वस्थ रहिए, जागरूक रहिए, अफवाह से बचिए। मिलते फिर अगले वीडियो में, आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए good bye and take care, love you all, bye bye, thank you so much.